हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। स्वागत आपका आपके अपने चैनल HOME TUITION पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, 1 सितंबर से Delhi Police Constable के 7500 पदों पर वैकेंसियां रिलीज होने वाली हैं। तो ऐसे में बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो इस बार इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाएंगे, क्योंकि उनका एज क्राइटेरिया Delhi Police के एज क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग मैच नहीं करता है। तो ऐसे में बहुत सारे बच्चे परेशान हैं कि Age Relaxation मिलेगा कि नहीं मिलेगा, कोर्ट की प्रक्रिया क्या रहेगी, कितनी फीस है। तो दोस्तों, बहुत सारे ग्रुप बन चुके हैं, बहुत सारे वेंडर हैं जो आगे आना चाहते हैं, बहुत सारे यूट्यूबर हैं, बहुत सारे एजुकेटर हैं जो इस मुहिम में बच्चों के हित में आगे आना चाहते हैं। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि जो फीस है वो 5000 रुपये डिमांड की जा रही है काफ़ी ग्रुप्स के माध्यम से। तो बच्चों ने मेरे पास भेजी है रिपोर्ट, तो उसके आधार पे मैं यहाँ पे बात करने वाला हूँ। और वीडियो पे जाने से पहले क्लियरिफाई कर देता हूं, ना तो मैं किसी एजुकेटर के खिलाफ हूं, ना ही किसी यूट्यूबर के खिलाफ हूं। मैं बच्चों के हित में बात करूंगा और जो सही होगा वही यहां पे हम बात करेंगे, बिल्कुल जायज बात हम करेंगे। तो वीडियो को ध्यान से और पूरा देखिए। सबसे पहले एक छोटी सी इंफॉर्मेशन देना चाहूंगा, 1 सितंबर से Delhi Police Constable का ऑफलाइन बैच स्टार्ट हो रहा है। अगर कोई, अ, नारनौल के आसपास का लोकल बच्चा है जो हमारे एरिया में है, तो हमने अब लोकल बच्चों के लिए भी कोचिंग अवेलेबल कर दी है, तो आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। और जो बाहर के बच्चे हैं वो भी हमें हॉस्टल में ज्वाइन कर सकते हैं। 1 सितंबर से हमारी क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं। जो आप एडमिशन के टाइम पे आएंगे तो जो कोर्स की फीस है वो मात्र 5000 रुपये है, और जो हॉस्टल चार्ज रहेगा, जो बच्चा हॉस्टल में रहेगा वो मात्र 4500 रुपये पर मंथ है। ठीक है, तो आपका जब कोई बच्चा एडमिशन के लिए आएगा तो लगभग 9500 रुपये आपको देने होंगे एडमिशन के टाइम पे। उसके बाद हर महीने 4500 रुपये आपको देने हैं एग्जाम तक। ठीक है, तो अगर कोई बच्चा आना चाहता है तो मेरा व्हाट्सअप नंबर है नवासी जीरो दस अट्ठाईस एक सौ अट्ठावन। इस पे कॉल ना करें, व्हाट्सअप करें। ठीक है, व्हाट्सअप करें दोस्तों। ठीक है, और बहुत बढ़िया तरीके से तैयारी करवाएंगे। ये सारे क्लासेस आपकी लगेंगी और साथ ही साथ डेली एक मैथ का और एक रीजनिंग का मॉक टेस्ट भी हम करवाएंगे जो बच्चे हॉस्टल में रहेंगे। तो बहुत बढ़िया तरीके से तैयारी करवाएंगे। अगर कोई बच्चा आना चाहता है तो 1 तारीख से हमें ज्वाइन कर सकता है। रक्षाबंधन का जो त्यौहार है उनको मनाइए और उसके जस्ट बाद अकेडमी आप पहुंच जाइए। दोस्तों आइए बात करते हैं। उसके अलावा ऑनलाइन भी हमारा कोर्स है, ड्रीम बैच है, 999 रुपये में, आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों ये आप पहले ये जान लीजिए कि चीज़ें क्या चली हुई है, उसके बाद मैं अपनी बातें रखूंगा। सबसे पहले कोर्ट का, किसी बच्चे ने भेजा हुआ है मेरे पास, और एक नहीं है, लगभग 50 के आसपास मैसेज मेरे पास आए हैं।
कि तीन साल के Age Relaxation के लिए केस फाइल रेडी हो रही है। एडवोकेट क्या है भैया? अजय लूथरा साहब है ये, ठीक है। कोर्ट केस मतलब कैट के सीनियर एडवोकेट के हैं। फीस जो मांगी गई है पांच हजार रुपए पर कैंडिडेट, ठीक है दोस्तों, पांच हजार रुपए पर कैंडिडेट ये फीस मांगी गई है। केस का मुख्य याची अमंत चौधरी को बनाया गया है, ठीक है। अभी केस फाइनल नहीं हुआ दोस्तों, अभी रेडी है, मतलब तैयारी की जा रही है पूरी पूरी, तो उसके बिहाफ पे बोला जा रहा है। और यहां पे जो बातें आगे आप देख लीजिए खुद ही क्या कह रहे हैं ये, कि अजय लूथरा जी ने बोला है जो भी कैंडिडेट 2021, 22, 23 में ओवरेज हुआ है और जिस कैंडिडेट ने 2020 वाला फॉर्म भरा है वही इस केस को ज्वाइन कर सकते हैं। ऐसे कैंडिडेट इस केस को ज्वाइन कर सकते हैं। अब जिसको ज्वाइन करना है, कैसे क्या करना है, ठीक है दोस्तों, तो आप यहां पे खुद देख लीजिए अपनी आंखों से। पांच हजार रुपए पर कैंडिडेट यहां पे फीस मांगी गई है, ठीक है। तो मैं आता हूं अब अपने ओपिनियन पे। सबसे पहली चीज, दो बातें हैं। एक तो देखिए जो मामला है आपका वो मतलब एक तो जैसे 2019 की जो एचसीएम की भर्ती आई थी उसमें 2019 में भर्ती आई, फिर 2022 में आई, तो हमारे पास एक प्रूफ था कि भैया 2019 में हमने फॉर्म भरा था, अब आपने भर्ती दोबारा निकाल दी तो हमारा उसमें क्या दोष था, आपने भर्ती कैंसिल कर दी, तो एक बेस बहुत बढ़िया हो गया था। तो एक तो हमारे पास अभी बेस नहीं है क्योंकि कैलेंडर बेस भर्ती नहीं है Delhi Police Constable की। अगर कैलेंडर बेस भर्ती हो तो फिर भी हम उसमें बात कर लें कि हर साल आती है, दो साल का कोरोना काल था तो हमें छूट दे दीजिए, ठीक है। सबसे बड़ी बात क्या है दोस्तों, जो केस होता है ना, जो केस की फीस है एक्चुअल में बहुत ज्यादा होती है, ठीक है। मान के चलिए कि केस केस में दोस्तों लगभग पांच लाख रुपए का खर्चा आएगा, <clears throat> मिनिमम है पांच लाख तो लगेंगे ही लगेंगे, क्योंकि घर बैठ के खाली विचार अपने प्रकट कर देना कमेंट बॉक्स में जाके कि मैं ये करवा दूंगा, मैं वो करवा दूंगा, कुछ नहीं होता है। जब आप जाएंगे जमीन पे तो पता लगेगा कि जब आप घर से दिल्ली जाएंगे तब भी आपका डेढ़ सौ, दो सौ, तीन सौ रुपये वैसे ही खर्च हो जाएगा, फिर वापस आएंगे तब आपका तीन सौ, चार सौ खर्च हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो बहुत सारे कागजी कार्य होते हैं, बहुत सारे अन्य कार्य होते हैं, तो फाइल को रेडी करना, एडवोकेट होते हैं, बहुत सारे लोअर जो एडवोकेट होते हैं जो सीनियर एडवोकेट के नीचे काम करते हैं, तो बहुत सारी केस फाइल करनी होती है, रेडी करनी होती है, डॉक्यूमेंट्स का काम होता है, जो बहुत सारे एम्प्लॉय होते हैं उनकी सैलरी होती है। तो कुल मिला के जो फीस है मान के चलिए दोस्तों पांच से छह लाख रुपए लगेगा ही लगेगा, चाहे आप एडवोकेट कोई भी कर लीजिए।
अब बात आती है कि अब फीस पांच हजार रुपए रहेगी। तो देखिए दोस्तों, इस ग्रुप की क्या बातें हो रही है मुझे इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है, लेकिन मैं आपको ये कहना चाहूंगा कि पांच लाख अगर फीस लग रही है, मान के चलिए कि पांच लाख तो लगेगी ही। अब पांच लाख में भैया कितने जीरो होते हैं? मेरे ख्याल से इतना पांच लाख होता है। आप भैया हजार बच्चे लेके आइए, दिक्कत क्या है पता है? दिक्कत यह है कि बच्चा जो ओवरेज बच्चे हैं ना, वो घर बैठे सोचते हैं कि मैं केस क्यों करूं भैया, वो कर लेगा, छूट तो सभी को मिल जाएगी। तो भैया आप खुद अंदाजा लगाइए, अगर पांच लाख रुपए फीस और हजार बच्चे होते हैं, हजार बच्चे रेडी होते हैं कि हम केस केस करेंगे, तो एक बच्चे के भैया पांच सौ रुपए ही बांटाएंगे, मात्र पांच सौ। और अगर यही बच्चे यहां पे पांच सौ हो जाते हैं तो खुद डिवाइड कीजिए, एक बच्चे के हजार हजार रुपए एक बच्चे के हिस्से में आएंगे अगर बच्चे होते हैं पांच सौ। व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, इस वीडियो के नीचे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है। जितने ज्यादा बच्चे होंगे केस करने के लिए उतनी ही फीस कम लगेगी दोस्तों। बात आ गई समझ में? अगर यहां पे बच्चे मान लीजिए भैया दो सौ ही हैं, ठीक है, पांच लाख रुपए फीस और बच्चे हैं भैया दो सौ, तो कितनी फीस लगेगी दोस्तों? पच्चीस सौ। एक बच्चे के हिस्से में पच्चीस रुपए आएंगे, ठीक है। तो पर कैंडिडेट पांच हजार रुपए उस फीस को पूरा करने के लिए मांगा गया है, लेकिन मुझे लगता है कि पांच हजार रुपए फीस बहुत ज्यादा है। अभी वेट करना चाहिए क्योंकि जल्दबाजी कर रहे हैं लोग, बिना भैया नोटिफिकेशन के केस कैसे फाइल होगा, ठीक है। तो बच्चे जितने ज्यादा होंगे उतनी ही फीस कम लगेगी। देखो, मैं या कोई अन्य यूट्यूबर है, कोई एजुकेटर है, उनको एज में रिलैक्सेशन नहीं चाहिए, एज में रिलैक्सेशन चाहिए आप लोगों को। तो भैया केस में आगे आना पड़ेगा। जो यूट्यूबर कम्युनिटी है वो आपको केवल गाइड कर सकती है, आपको जो एडवोकेट है उनसे मिला सकती है। आप में से ही कोई बच्चा लीडर बनेगा जो केस का मेन मतलब एक कैंडिडेट होगा कि भैया इसके नाम से केस किया जाएगा, ठीक है। तो आपको ही आगे आना पड़ेगा, फीस भी आपकी ही लगेगी, फायदा भी आपको होगा। यह भी हो सकता है कि जो बच्चा केस करेगा केवल उसको ही फायदा हो सकता है। तो अभी कुछ कंफर्म नहीं है, इस बात को मत लेके बैठना कि सबको छूट मिल जाएगी। कोशिश यही रहेगी कि सबको मिले, लेकिन जितने ज्यादा बच्चे होंगे एक बच्चे की जेब पर उतना ही खर्चा कम पड़ेगा। तो आपस में ना, मतलब भैया मैं क्यों जाऊं, मेरे को तो वो कर देगा तो मेरे को छूट मिल जाएगी, इस बहम में मत रहना। हजार बारह सौ रुपए, पांच सौ रुपए, जितने मैं कह रहा हूं कि हजार बच्चे ले आओ, है ना, हजार बच्चे ले आओ, एक बच्चे से पांच सौ रुपए ही लगेंगे।
ठीक है, अगर बच्चे ही सौ डेढ़ सौ होंगे तो भैया पांच लाख रुपए की फीस तो वहन करनी पड़ेगी, कोई भी वकील कर लेना। ठीक है, अब बहुत सारे नए नए वकील आएंगे जो अभी प्रैक्टिस में होंगे, वो भी आपको बरगलाने की कोशिश करेंगे कि मैं 500 में करवा दूंगा। मैं भैया खाली टाइम वेस्ट करने से कोई फायदा नहीं है, क्योंकि जितने एक्सपीरियंस वकील होते हैं, जो अजय गर्ग जी हैं, काफ़ी एक्सपीरियंस वकील, वकील हैं और उन्होंने इस, इस प्रकार के मुद्दों पे पहले भी केस फाइल किए हैं और उनमें स्टूडेंट्स के पक्ष में ही फैसला आया है। तो इस चीज को ध्यान में रखिए, अगर आपको वास्तव में ही Age Relaxation चाहिए। कई बच्चे कर रहे हैं कि तीन साल का दिलवाओ, दो साल का नहीं तीन साल का, कई तो बच्चे कह रहे हैं कि एज काउंट भी एक जनवरी से करवाओ, तो भैया केस का पैसा भी दो, फिर यूट्यूबर अपनी जेब से थोड़ी देगा, पैसा भी दीजिए। ठीक है, तो जितने ज्यादा बच्चे होंगे उतना ही खर्चा कम आएगा एक बच्चे पर और उतना ही केस और दमदार होगा। कि भैया हजार बच्चे हैं जिनको Age Relaxation, भैया हजार तो केस में है, तो एक दमदार पॉइंट बनेगा, तो केस उतने ही दमदार तरीके से लड़ा जाएगा और उतना ही जल्दी जजमेंट आएगा और उतनी ही बढ़िया पॉजिटिविटी जो है आपके पक्ष में देखने को मिल सकती है दोस्तों। ठीक है, एज में रिलैक्सेशन मिलेगा, ये सौ परसेंट सत्य है, मिलेगा, डेफिनेटली मिलेगा। लेकिन क्या सबको मिलेगा ये डाउटफुल है अभी, क्योंकि हो सकता है कि जो केस फाइल कर रहे हैं उनको ही मिले। तो इस बहम में मत रहना कि भैया वो केस कर देगा तो मुझे छूट मिल जाएगी। ज्यादा से ज्यादा बच्चों को आना है आगे। ठीक है, केस में क्या क्या चाहिएगा क्या नहीं चाहिएगा सारी चीजें मैं बता दूंगा। ठीक है, तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है व्हाट्सएप ग्रुप का Delhi Police ओल्ड कैंडिडेट के लिए, उसको आप अभी ज्वाइन कर लीजिए, मेल फीमेल दोनों। ठीक है, और जितने मेल कैंडिडेट उनसे रिक्वेस्ट है कि फालतू में किसी गर्ल्स को मैसेज नहीं करने हैं। अगर ऐसा पाया गया और किसी गर्ल्स ने मेरे पास शिकायत की कि सर कोई मैसेज कर रहा है मेरे को, तो ग्रुप से बाहर करेंगे करेंगे। आपने पेमेंट की है कि नहीं की है उस बात का ध्यान रखना दोस्तों, पेमेंट रिफंड नहीं होगी फिर। ठीक है, तो इज्जत से रहना। ग्रुप में लिंक डिस्क्रिप्शन में है, डाउनलोड की मतलब ज्वाइन कर लीजिए और प्रोसीडिंग बहुत जल्दी आपको बता देंगे। ठीक है दोस्तों, तो जो पांच हजार रुपए फीस जो मांगी जा रही है उसका बेस यही है कि कैंडिडेट कम है, कैंडिडेट ज्यादा होंगे तो फीस कम हो जाएगी। ठीक है, तो सेशन को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें हमारे साथ जुड़े रहने के लिए, और ज्यादा से ज्यादा बच्चों को जोड़िए जो एक्चुअल में ओवरेज हैं, जिनको Age Relaxation चाहिए। भैया अगर छह महीने का भी रिलैक्सेशन चाहिए ना, मान लीजिए तीन महीने का भी रिलैक्सेशन चाहिए, तो उसका एक ही प्रोसेस है, कोर्ट केस लड़ना पड़ेगा, केस में आना पड़ेगा। ठीक है, और अगर तीन साल का चाहिए तो भी केस में आना पड़ेगा। Thank you, धन्यवाद।